तो अगला न्यूज़ आपके स्क्रीन पर जो देखने को मिल रहा है, इस न्यूज़ के बारे में अगर हम बात करें तो न्यूज़ क्या है, the फाल्कन हेवी launch the most powerful operational rocket in the world. ठीक है ना, the hindu ने न्यूज़ लिया है। न्यूज़ क्या है, what is the recently launch elon musk. अब भैया elon musk इस समय बहुत चर्चा में है। काहे चर्चा में है भाई? चर्चा में सिंपल सा जो है, है ना, ठुकरा कर मेरा प्यार मेरा इंतकाम देखोगी, है ना। तो कुछ नहीं, ट्विटर इस समय मालिक बन चुके हैं, तो दो जगह से जो है चर्चा में बन जा रहे हैं, कभी वो अपना स्पेसएक्स रॉकेट को लेकर और कभी ट्विटर को लेकर, है ना। कभी वो चिड़िया उड़ाने वाला काम कर रहे हैं और कभी सीधे रॉकेट उड़ाने वाला काम कर रहे हैं। तो दोनों जगह से अगर हम देखें तो बहुत इस समय चर्चा में बने हुए हैं। लेकिन ठीक है, हम बात करते हैं फाल्कन हेवी launch the most powerful operational rocket in the world, ठीक है ना। तो इसमें हमें क्या-क्या बात करना है, what is the recently launch elon musk on space rocket carrying the to space, ठीक है ना। How is the US military involve in this mission, US की जो मिलिट्री है कैसे इस मिशन में इन्वॉल्व है, और is this first time the rocket has been launch, क्या पहली बार ऐसा रॉकेट लॉन्च हुआ है या पहले भी इस प्रकार के कोई मिशन जो है वो सक्सेसफुल हुए हैं। On November, elon Musk owned SpaceX launched the Falcon Heavy rocket into a geosynchronous Earth orbit from the launch complex 39A, ठीक है ना, उनतालीस ए कोई लॉन्च कॉम्प्लेक्स होगा, वहां से जो है ये पूरा का पूरा जो है वो क्या किया गया है, लॉन्च किया गया है फाल्कन हेवी रॉकेट को। तो मैंने कहा कि 1 नवंबर को जो है ये लॉन्च किया गया है। आइए सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं, ये आप अपनी स्क्रीन पर देखेंगे, ये फाल्कन हेवी रॉकेट है। स्पेस एक्स जो है वो इसको लॉन्च कर रहा है। स्पेस एक्स के मालिक कौन है, तो elon musk जो है इनके मालिक है, है ना। फाल्कन हेवी world most powerful rocket के बारे में अगर हम बात करें तो आप अपने स्क्रीन पर देख रहे होंगे, ये आपको देखने को मिल रहा है, है ना। फाल्कन 63.8 टन इसका जो है आपको बताया जाए कि इतना तो जो है ये करेगा। इसके अलावा अन्य देशों का भी अगर आप देखेंगे तो अन्य देश का जैसे कि आपको देखने को मिल रहा है जो भी उनके रॉकेट सिस्टम है, ठीक है। तो इसके बारे में जो है हम बात करेंगे एक चीज़ और, और इसको कहाँ से लॉन्च किया गया है तो ये देखेंगे कैनेडी स्पेस सेंटर आपको नज़र आ रहा है, यहाँ से जो है वो लॉन्च किया गया है। तो 1 नवंबर को अगर हम बात करें तो elon musk के स्वामित्व वाली जो स्पेस एक्स ने जो है वो क्या किया है, फाल्कन हेवी रॉकेट को फ्लोरिडा में, ये आपका स्थान है यूएस का फ्लोरिडा, जिसका नाम है कैनेडी स्पेस लॉन्च कॉम्प्लेक्स, और इसी आपका जो लॉन्च कॉम्प्लेक्स है इसी लॉन्च कॉम्प्लेक्स में एक स्थान है जिसको कि 39A जो है वो लॉन्चिंग स्थान है, जहाँ से लॉन्च करने के लिए जैसे तो सेंटर्स बनाए जाते हैं, जैसे बस को चलने के लिए एक बस अड्डा पे एक सेंटर होता है या ट्रेन के लिए एक प्लेटफॉर्म होता है, तो सेम रॉकेट को भी लॉन्च करने के लिए जो प्लेटफॉर्म है उसका नाम है 39A। यहाँ से इसको जियो सिंक्रोनस यानी कि भू समकालिक पृथ्वी की कक्षा में जो है लॉन्च किया गया है। अब इसे ये माना गया है कि ये जो पूरा है ये अमेरिकी सेना के लिए आंतरिक सुरक्षा के लिए, यानी कि अमेरिकी सेना का जो इंटरनल सिक्योरिटी है अमेरिका के अंदर की जो भी चीज़ है उसी को जानने के लिए पूरा का पूरा प्रोग्राम है, और इसमें यूएस मिलिट्री जो है वो मिलकर इसमें काम कर रही है।
अब ये जो रॉकेट लॉन्च किया गया है दोस्तों वो विशाल रॉकेट प्रणाली जो है, है और उसका ये फोर्थ जो है वो प्रक्षेपण है। इसके पहले अगर हम बात करें तो 2019 में जो है ये प्रक्षेपण किया गया था और 2019 के बाद 2022 यानी कि तीन साल तक कोई भी ऐसा कोई बहुत बड़ा प्रक्षेपण जो है वो नहीं किया गया है। तो 2019 के बाद अगर हम बात करें तो हमें ये देखने को जो है वो मिल रहा है। ये यूएस वाला सारा स्थान है, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका का स्थान है। आप देखिए यहाँ अटलांटिक ओशियन आपको नजर आ रहा है, ठीक है ना। मैप में जब आपको देखोगे तो आपको ये सारा चीज़ जो है वो देखने को मिलेगा, है ना। ये फ्लोरिडा पूरा जगह ही फ्लोरिडा है, ये पूरा जो है आप देखिए यहाँ आपको थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आपको जो है वो मेलबर्न जो है वो नज़र आएगा, ठीक है ना। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हम कहते हैं, अच्छा अब इसके बारे में अगर हम बात करें तो स्पेस एक्स के बारे में हम बात करते हैं तो स्पेस एक्स जो है वो सीधे क्या कहता है कि देखिए दुनिया का सबसे बड़ा अगर हम बात करें या सबसे शक्तिशाली रॉकेट जो है वो स्पेस एक्स ये कहता है कि ये फॉल्कन जो आपको नज़र आ रहा है, ठीक है ना, ये दुनिया का जो है वो सबसे शक्तिशाली जो है रॉकेट है, ठीक है ना, यानी कि अन्य रॉकेट्स के हिसाब से अगर हम बात करें तो दो गुना है। अब ये कह, कहता है ये सीधे अपने बारे में कि देखिए हमारी जो क्षमता है वो लगभग 63.8 तो है, लेकिन ये सीधे ये कहता है कि हमारी जो क्षमता है वो चौंसठ मीट्रिक टन का कोई भी आपका सैटेलाइट होगा तो उसको उठाकर और कक्षा में यानी कि जो भी आपका ऑर्बिट होगा उस ऑर्बिट में पहुंचाने का जो है वो इसके पास है। और हम कोशिश ये कर रहे हैं कि भविष्य में हम क्या करें कि डेल्टा फोर आप देख रहे होंगे आपके स्क्रीन पर जो है वो देखने को मिल रहा है, ये डेल्टा फोर हैवी जो आपको देखने को मिल रहा है, मतलब कंडीशन ये है कि इन्होंने कहा कि देखिए डेल्टा फोर से जो है वो लगभग दोगुना से ऊपर जो है वो क्या कर सकता है, ये पेलोड उठा सकता है, ठीक है ना। फैल्कन के बारे में कहा जाता है कि फैल्कन जो है इसके अंदर 27 मार्लिन इंजन है जो एक साथ जो है लिफ्ट ऑफ करके 5 मिलियन पाउंड के अधिक जो है वो क्या कर सकता है कि ऊर्जा आपका उत्पन्न करेगा। और ये पूरी की पूरी ऊर्जा के बारे में अगर हम बात करें तो ये कहा जा रहा है कि ये ऊर्जा जो है वो कितनी होगी, तो अट्ठारह सात सौ सैंतालीस जो विमान होते हैं उन विमानों के बराबर जो है इससे ऊर्जा निकलेगी, ठीक है ना। ये रॉकेट के बारे में अगर हम बात करें तो इस रॉकेट के बारे में ये कहा जा रहा है कि इसमें 737 जो है वो जेट लाइनर के बराबर जो है और आपका यात्री को या सामान को जो है वो क्या किया जा सकता है, अंतरिक्ष में लेकर जाया जाता है, ठीक है ना। तो अगर हम बात करें तो इसके बारे में हम देखें तो जैसे हम फाल्कन वन देखें, फाल्कन नाइन देखें, फाल्कन हेवी लॉन्च व्हीकल्स जो देखें, इसका प्रयोग जो है ये कुल मिलाकर आपका रॉकेट फैमिली के जो है ये सारे रॉकेट लॉन्चिंग व्हीकल्स हैं और इसका प्रयोग क्या है कि भारी से भारी उपग्रहों को जो है वो कक्षा में यानी कि ऑर्बिट में पहुंचाने का काम करेगा, ठीक है। तो इसका जो है वो पूरा का पूरा जो है वो देखने को आपको मिल रहा है, ठीक है।